राम राम दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है आज हम राम जी की सिरी राम की कुछ अलग तरीके से एनिमी स्टाइल में ड्रोइंग को ड्रोग करेंगे और आप हमारे वीडियो को पूरा जरूर देखीगा आपको जरूर ही इंटरस्टिंग और मज़ा आएगा वीडियो देखने में चलिए फिर ड्रोइंग स्टार्ट करते हैं हम अभी भगवान राम के आउटलाइन को ड्रोग कर रहे हैं उसके बाद हम इसमें कलर करेंगे और एक्तम रियलेस्टिक तच देते हुए अपने ड्रोइंग को कंप्लीट करेंगे आप हमारे वीडियो संकी कोई भी ड्रोइंग बनवानी हो तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा हम जरूर कोसिस करेंगे कि आप सभी के लिए जल्द से जल्द वीडियो बनाएं और अपलोड करें हमारे राम जी के स्केच आउटलाइन और मॉस्ट कंप्लीट हो चुका है आप देखी सकत देखिए हैं कि हमारे राम जी की ड्रोइंग बन चुकी है अब हम इसमें कलर करेंगे और इसे रिलेस्टिक का डच देते हुए हम ड्रोर करेंगे आउटलाइन कम्प्लीट होने के बाद ऐसी दिख रही है अब हम इसमें कलर करेंगे हमने पहले द्रेस से स्टार्ट किया है कलर करना हम इसमें स्लोली एकदम अच्छे से टाइम देते हुए कलर करेंगे इसमें मैं वीडियो को fast कर के दिखा रहा है। जिस से हमारा time कम लगेर और आप इसमें entertain होते रहें, बोर्न ना हो। आप हमारे वीडियो लास जरूर देखेएगा। आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर चीखने के लिए मिलेगा। हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहें आप सबी हमें ऐसे सपोर्ट करते है तो हमें बहुत अच्छा लगता है और हमें और भी नए नए वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है हम ब्लेक पेंसिल कलर का इस्तमाल कर इसमें आउटलाइन टच दे रहे हैं जिससे की हमारा ट्रोइंग और भी रियलेस्टिक दिखे चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और हम इसमें अच्छे से कलर को एक के ऊपर एक ब्लेंड कर रहे हैं जिससे और भी ड्रेस हमारा रियलेस्टिक दिखें जिससे की हमारा रियलेस्टिक दिखें अगर आप हमारे चैनल पर पहली बारा हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और शेर उसके बाद बेल आइकन जरूर दबाईएगा जिससे हमारी नए टैलिक आसोने वीडियो आप तक जरूर पहुचेगी चलिए फिर हमारे राम जी की ड्रोइंग और मॉस्ट कम्प्लीट हो जो आप हमारे राम जी की ड्रोइंग को रेट कीजिएगा और बताईएगा आप हमें कमेंट करके रेटिंग जरूर बताईएगा चलिए फिर आप हमें कमेंट करके जरूर बताईगा कि आपको हमारे राम लळा की ड्रोइंग कैसे लगी हमारी राम लला की ड्रोइंग कम्प्लीट हो चुकी है हम अब आपसे विदा लेते हैं और आप सभी से अगले वीडियो में मुलकात होगी आप चलिए फिर बाई और हमारी वीडियो लाज तक देखने के लिए धन्यवाद आप कमेंट में जैसी री राम लिखना मत जरूर लिखिएगा जैसी री राम तर चलिए बाई बाई